नमस्कार साथियों आप सभी का वेलकम आपके यूटूब चैनल मैधस के नायक के अंदर और आज स्टेडी के अलावा थोड़ी सी में अलग आपको जान करीद हूँगा दो हजार चुनाओ से रिलेटिड ठीक है हाल फिलाल मैं आप देख रहे हो नतीजे एक्जिट पॉल या ओपिनिन पूल का इसे नतीजे चलती रहते हैं लेकिन लेटेस्ट में अभी exit poll का जो नतीज़ा आया है उसमें जिसकी भी सरकार मन रही है वो बता रहे हैं आप सभी को पता है और आज का तो वीडियो है हमें किसी की सरकार को मतलब नहीं किसी की सरकार बने या ना बने मैं आपको डेमोक्राशी के बारे में थोड़ा सा बताऊंगा कफी अच्छा लगेगा आपको ध्यान सुनना हमेशा देखते हैं कि न्यूज चैनल वाले लगातार 23 तारीकों रजल्ट आने वाला है और हम बुरे भारत में 7 फेज के अंदर आपका वोटिंग हुआ यानि 7 चल एक्जिट पूल क्या चीज़े कैसे बता रहे हूँ यह आपने यह सुनागा ओपीनिन पूल क्या होते हैं ठीक है तो मैं आपको बता हुआ दोनों में डिफरेंस क्या है दोनों कब काम करते हैं और क्या वाकर में रिलाइबल है यह चीज़े तो इसकी मैं आपको जान कर दे ठीक है और एक तरफ आपका होगा एक्जिट पॉल ठीक है एक्जिट पॉल जो भी चल रहे हैं क्या डिफ्रेंस अभी सबसे पहले आपको यह बताता हूं इसके में फिर चीजें क्लेरिफाई करेंगे कि देखो पीनींश है हैaden और यह क्या होता वोटिंग के बाद यह वोट के क्या होता बात या जब यह वोट्स नहीं होती उससे पहले आपने देखोगा न्यूज जितने भी न्यूज चलेने चे आज तक है चे इंडिया टीव है न्यूज 24 है या रीपब्लिक है जितने भी न्यूज चेनल है वो सारे यह दिखा रहे हैं एक्जिट पोल के बारे में बार बार बताते जा रहे हैं उन्यूस तरी को जब कंप्लीट हो गया था अपना वोटिंग उसके बाद में एक्जिट पोल के नतीजे आए थी तो आप यानि एक्जिट पोल के जो नतीजे होंगे एक्जिट पोल कब काम करेगा जब वोटिंग ख i захuby आगर मैं बात कुरें यहाँ पर। तो जितने भी न्यूजius channel है या जितने एज़ेंशी हैं लूभ से मिलेंगे पभल्स स clown करेंगे। उससे पहले लोगों के बीच जाएंगे, उन से जानकरी प्रप्त करेंगे, उनके विचानों को जानेंगे, कि आपने बेकिस को वोट देने की इच्छा है, किस मुद्दे पर आप वोट दे रहे हो, ये चीज़ें, मैकसिमल लोगों तक पहुंचते हैं, ये जितने न्यूज हम इसको दे रहे हैं, तो उसके एवरेज के उनका एवरेज लेकर ही ये ओपिनिन पॉल बताए जाते हैं, कि इन फूचर के इंदर जो सरकार बनेगी, इस पार्टे की सरकार बन सकती है, ये बताया जाता है, ओपिनिन पॉल का मतलब यह होगा, कि लोगों बीच में अब एगजिट पॉल क्या होता है, एगजिट पॉल भी सेम ओपिनिन पॉल की तरह होता है, लेकिन एक बताए ये वोटिंग के बाद होता है, वोट जब कंप्लीट होती है, उसके बाद में क्या करेंगे, ये लोगों तो पहुंसते हैं, फिर पब्लिक के साथ क्या होगे, रिलाइबल करेंगे, उनके साथ पहुंचेंगे, उनके विचारों को जानेंगे, और उन से पूछने की कोश्च करेंगे, आपने किस पार्टी को वोड दिया, ठीक है, तो अगर मुझसे पूछा जाए, तो मैं भी किस को दूँगा, किस को, कुछ ने तो उनको बताने वालो, आपसे अगर पुछ को तो आप भी बताओ गि मैंने किस पार्टी को वोड दिया, इसी तरह जनता से ये बातचित करते हैं, उनसे मिलते हैं, उनके विचारों को जानने की कोश्च उते हैं, तो जनता बताएगे कि मैंने कॉंग्रिस को दिया, मैंने भाजपा को दिया, यह किसी अधर पार्टी को दिया इस तरह से पूछे जाते हैं तो मैक्सिमल लोगों के पास पहुंचकर ये चीज़े पूछते हैं उसके बाद ये एक्जिट पोल निकालते हैं अभी तो सरकार जो बनते दिखाई दे रही है एक्जिट पोल से एंडी के सरकार आपको बनती भी नजर आ रही है ठीक है जिसके बने अपने को क्या करना हमें तो थोड़ी ची जानकारी देखनी है जो अपने काम की रहती है हमेशा हम स्टूडेंट है सिडी के लाओ में अधर जानकारी बहुत होनी जाएक ने काम करते हैं इंडिया में भी काम करते हैं तो आपको समझ माया कि ओپिनिन पोल क्या होता एक्जिट पोल क्या होता ये लोगों की राय होती है वोटिंग से पहले की रोटिंग के बाद में अब आपको मिरे को बात बताओ, जैसे राजस्तान के अंदर चुनाओ हो गया था उसके बाद exit pole क्यों नहीं आया है? चुनाओ तो हो गया, सारा incomplete होने के बाद exit pole क्यों हुआ है? तो मिरे खुनाओ, अगर चुनाओ, राजस्तान को और exit pole निकाल देंगे तो लोगों के पास यह रहे जाए कि जिसकी सरकार बनाएंगे एक्जिट पॉल के अंदर तो लोगों के विच्यार क्या होंगे ब्रहमित होंगे तो निर्वाचन आयोग ने इस पे बहन कर दिया एक्जिट पॉल के उपर की कहा exit pole के जो नतीजे हैं आप completely जब सारे चरणों के चुनाओ खथम हो जाएंगे तब ही आप निकालोगी इससे क्या defect है इससे नुकसान होता है पार्टी वाज़ को क्यों कि राजस्तान में किसकी सरकार दिखा रहे तो लोग उनको देख कर ही वो डाल दिते हैं कई बारतों ओपिनिन पॉल आप ले सकते हो पहले ओपिनिन पॉल पे कोई रोग टोग नहीं पहले होगी लेकिन एक्जिट पॉल के नतीजे हमेशा ही चुनाओ जितने फेस में होता है जैसे साथ चरणों में अपना चुनाओ इंडिया के अंदर तो complete करवा कि एक्जिट पॉल के नतीज तो ये कामियाब है क्यों क्यों कि वहाँ पर population क्या है बिल्कुल कम है और population जब कम होगी तो लोगों के साथ जो हम मिलने की कोश्च करेंगे तो सभी लोगों से मिल सकते हैं क्यों population कम है ज़दा कुछ अपने बागदोड नहीं करने पढ़ेगी लेकिन आप इंडिया की बात है तो होता क्या एक्सल की लिमिटेड लोगों के पास यह जाया जाएगा कोशिश तो करते हैं लेकिन इतने लोगों को पास नहीं पहुंचा जा सकता तो लिमिटेड पब्लिक के पास ही यह पहुंचते हैं और उनसे राइज जानते हैं तो अब देखो इतनी जंता है मतलब मान लेजिए पांच परसंट डोगों पास पहुंचते हैं क्योंकि घुमना फिर न उता यह तो नहीं के अपने रागस्तान से पहूंच वह सबस्त lle, नहीं भी नहीं पहुंचते हैं इतना इलिये की बात करें तो तो यानि क्या होता है कि reliable अब एक बात आप को इमता हो कि अगर आप से पूछे किसी ने वो डॉला तो आप क्या करोगे आप बताते कुछ और हो या लगबग लोग बता देते हैं कि अपने उसको डॉला लेकिन का कहीं ने कहीं यह सचा ही है कि लोग इतने reliable हो चुके हैं कि व अपने को कई बार देखने को मिलते हैं पीछे भी देखने को मिले थे इस बार क्या होगा वो हमें कुछ नहीं पता तेजिस तारीको फाइनली जो एक्जिट पॉल है या ओपिनिल पॉल हो जब फेल हो जाएंगे कम जब आपके रिजल्ट आएंगे क्योंकि वहां पर अगर पॉल की बात जो बोल रहें वो होगी तो सच बड़ी बात है या एक्जिट पॉल की भी सच हो सकती है जूट दोनों भी उसे लेकिन जो फाइनल रिजल्ट अपने को जब भी मिलेगा भाहिया जब तेज तारीको रिजल्ट आ जाएंगे तो मेरे कहने का मतलब डेमोक्रोश पूछी है अपने भारत के अंदर तो आपको इसका ध्यान होना चाहिए कि एक्जिट पॉल क्या है अगर आप से को पूछ लिए स्टूडेंट सुरी घर परिवार में आप से पूछ लिए कि आप पढ़ते हो भी आप बताओ हमें एक्जिट पॉल क्या है टीवी में साहरे लोग तंतर पर जाओंगा वहीं होगा अद्रवाईज नहीं होने वाला कहा तक सचाई है यह भी आप इनके अंदर बता सकते हो तो आपको समझ में आया कि सचाई कितनी है कितनी नहीं है तो उमीद करूं आज की वीडियो आपको अच्छा लगोगा छोटी सी जानकरी मैंने आपको दी मुझे लगा कि जानकर देने चाहिए और I hope आपको समझ में पियाए होगी चलिए वीडियो देखने के लिए आपका भहुत भहुत धन्यवाद जल्दी मिलेंगे एक स्टेडी का वीडियो लेकर तब तक के लिए धन्यवाद